तो आज मैं बनाने वाली हूँ एक बढ़िया सा सुबह सुबह टिफ़िन लंच में राजमा और एकदम अलग बनाऊँगी। सबका मतलब बनाने का तरीका अलग होता है तो मेरा भी आज तरीका बहुत ही अलग होगा, इंस्टेंट होगा। तो आज हस्बैंड के ऑफिस के लिए बनाऊँगी Rajma Chawal एंड रोटी और बच्चे के टिफ़िन में बनाऊँगी आज पनीर की बहुत ही लाजवाब, मतलब ना सब्जी ना भुर्जी, एक अलग तरह की बनाऊँगी जो बच्चों के लिए पूरी तरह से हेल्दी होगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे राजमा को बॉयल करने के लिए यहाँ पे बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल किया है। इससे क्या होता है ना, राजमा एक सीटी में बहुत अच्छे से गल जाता है, ज़्यादा सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस हमने पानी और बेकिंग पाउडर डाल के गैस पे चढ़ा दिया है और अब चलेंगे अब बच्चों का टिफ़िन बनाने। सुबह सुबह थोड़ा सा जल्दी रहता है क्योंकि बच्चों का टिफ़िन बनाना होता है, हस्बैंड का भी टिफ़िन बनाना होता है, तो थोड़ा सा जल्दी उठना पड़ता है, तब फटाफट काम होते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने पनीर लिया है। पनीर को आधा मैं भुर्जी बाद में बनाऊंगी, दूसरे दिन आधा मैं बहुत ही बढ़िया टेस्टी जो बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो अगर आपके बच्चे बड़े हैं और दो बजे तक रहते हैं स्कूल में तो उनके लिए ये हेल्दी लंच बॉक्स सही रहेगा, क्योंकि बच्चों को ब्रेड से और जो है मतलब हल्के फुल्के नाश्ते से पेट नहीं भरता, बच्चे पूरे दिन स्कूल में रहते हैं तो उनके लिए हैवी लंच बनाना पड़ता है। तो हमने यहाँ पे जो है थोड़ा सा हमने जो है तेल लिया है पैन में, जीरे का तड़का लगा दिया है और हमने डाल दिया है लहसुन खूब महीन महीन चॉप करके ताकि बच्चों को पता ना चले। और यहाँ पे हमने ये अंकुरित मूंग लिया है साबुत वाली, इसको मैं भिगा के रख देती हूँ बच्चों को सुबह सुबह ना कभी कभी दूध के साथ भी नमक और आ, मतलब नींबू चाट मसाला डाल के दे देती हूँ, बच्चे बहुत मन से खा लेते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमने जो है पनीर को डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। जब थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो मैं यहाँ पे ए, मतलब एक कटोरी एक कप के बराबर हमने यहाँ पे मूंग डाल दिया है, मूंग भीगा हुआ जो है डाल के, और इसके बाद इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद यहाँ पे नमक डाल देंगे, थोड़े थोड़े मसाले डाल देंगे क्योंकि बच्चों को खाना है तो ज़्यादा तीखा नहीं बनाऊंगी। एक चुटकी धनिया पाउडर, एक चुटकी रेड चिली पाउडर, एक चुटकी गरम मसाला और बस इसको हम एक कप पानी डाल के इसको धीमा करके ढक देंगे। ये जो रोटी के साथ पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो आप अगर बड़े बच्चों को दे रहे हो तो इस तरह से हेल्दी लंच बॉक्स ज़रूर दें क्योंकि बच्चे दिन भर बाहर रहते हैं स्कूल में। तो चलिए यहाँ पे आटा लगा लेती हूँ। हमने जो ये पाउडर बनाया है इस वीडियो को ज़रूर देखना, काफ़ी हेल्दी रोटी बनती है बच्चों के लिए, बड़ों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ऐसे इससे ना एसिडिटी नहीं बनती है, बहुत बढ़िया इससे रोटी बनके तैयार होते हैं। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच पाउडर डाल के मतलब दो कप आटे में इसको गूँथ लिया है और उसके बाद इसको ढक के साइड में रख देते हैं। अब चलते हैं राजमा की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा साइज़ प्याज लिया है, प्याज को पतला पतला चॉप कर लेंगे। आप चाहे तो इसको पीस सकते हैं, लेकिन ये आज मैं चॉप करके बनाऊंगी, बहुत अच्छा बनता है और फटाफट से बनता है, बहुत अच्छा भी बनता है। तो यहाँ पे देखिए हमने एक बड़ा साइज़ टमाटर लिया है और टमाटर तो हो गए हैं सौ रुपये किलो। आप लोग यहाँ कितने रुपए किलो हैं, हो गए हैं, प्लीज़ बताना। <clears throat> मेरे यहाँ तो मंडी में सौ रुपये किलो हो गए हैं। तो देखिए यहाँ पे बच्चों का टिफ़िन तैयार हो गया है। हमने थोड़ा सा हरी धनिया डाल दिया है और ये पूरी तरह से डन है। बहुत अच्छा लगता है। आप इसको ना चाय के साथ भी खा लेंगे, बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरह के Healthy Tiffin देती हूँ बच्चों को, ताकि बच्चों को दोबारा भूख ना लगे स्कूल में। तो यहाँ पे हमने चलिए राजमा बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने तेल डाला है, एक सूखी मिर्च तोड़ के डाल दिया है, दो तेज़ पत्ता डाल दिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है और उसके बाद प्याज को डाल के थोड़ा सा हम इसको भून लेंगे। मतलब थोड़ा सा नहीं, प्याज को एकदम ब्राउन कर लेना है। और उसके बाद इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक डालने से ना प्याज बहुत अच्छे से भून जाता है। फिर हमने एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है जब प्याज अच्छे से भून गया है। फिर उसके बाद यहाँ पे मसाले डाल देंगे। हम तो मसाले में ज़्यादा राजमा में नहीं डालती हूँ। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा हमने कसूरी मेथी डाल दिया है। और उसके बाद यहाँ पे टमाटर डाल के थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम मसाले को भून लेंगे। तो मैं इसी तरह से राजमा बनाती हूँ, सबको बहुत अच्छा लगता है। और मेरे घर में ना husband और बच्चे को दोनों को बहुत पसंद है राजमा। आप लोग को पसंद है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो चलिए यहाँ पे बच्चों का टिफ़िन पैक कर देते हैं। तो यहाँ पे ये हमारी हेल्दी वाली झटपट वाली सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है और बच्चे इसको बहुत पसंद करते हैं। मैं हफ्ते में एक दिन ज़रूर बनाती हूँ बच्चों के लिए। तो इस तरह से हमने बना लिया है और इसके साथ आप पराठे, रोटी जो भी आप दे सकते हो। तो यहाँ पे देखिए फटाफट से मेरे मसाले भी अच्छे से भुन गए हैं राजमा के लिए। और इसके लिए ना मुझे सुबह सुबह पाँच बजे उठना पड़ता है। तो husband के लंच और बच्चों के tiffinbox दोनों तैयार करना पड़ता है, तो बहुत सुबह उठना पड़ता है। और अगर साथ में वीडियो बनाना पड़े ना तो फिर और ही जल्दी उठना पड़ता है, क्योंकि थोड़ा तो मैनेज करना ही पड़ेगा, क्योंकि वीडियो बनाते हैं तो थोड़ा सा तो जल्दी उठना ही पड़ेगा। तो चलिए राजमा को हमने एक तरफ रख दिया पानी डाल के। जब तक सीटी आएगा तब तक मैं बच्चों के लिए पराठा बना देती हूँ। और ये पराठा जो है ना बहुत हेल्दी है, आप अपने बच्चों को ज़रूर बना के दें। तो यहाँ पे हमने रोटी की तरह बेल लिया है घी लगा के, और उसके बाद ये जो कसूरी मेथी है ना ये बहुत अच्छी लगती है, हमने लगा दिया इस तरह से। और इसको बस चौकोर में जैसे पराठा कभी कभी ना पराठे का साइज़ जो है चेंज कर देना चाहिए तो इससे बच्चे बहुत जल्दी आकर्षित हो जाते हैं और मन से खा लेते हैं। और ये परा, पराठा बहुत टेस्टी लगता है, जिसके साथ मैंने ये सब्ज़ी बनाई है। तो बस फटाफट से मैं यहाँ पे पराठे बना लेती हूँ। और ये जो टिक्की है, मैं हमेशा पहले टिक्की निकालती हूँ गाय के लिए। कहते हैं ना, गाय का, गाय के लिए पहला निवाला निकाल देना चाहिए किचन से। तो देखिए इस तरह से हमारे ये पराठा बन के तैयार हो गए हैं। जब तक बच्चे रेडी होंगे तब तक मैं जो है उनका टिफ़िन पैक कर दूँगी। तो इसी तरह से मेरा जो सब लोग पूछ रहे थे कि मैम आप कैसे मैनेज करती हूँ तो इसलिए मैं जल्दी उठ जाती हूँ तो आराम आराम से सारे काम हो जाते हैं। क्योंकि जब हम वीडियो बनाते हैं ना तो cooking का जो टाइमिंग होता है थोड़ा एक्स्ट्रा लग जाता है, क्योंकि वीडियो को बार बार ऑन ऑफ़ करना, इसके जो है वीडियो का जो रिएक्शन है उसको इधर उधर करना है तो बहुत ज़्यादा मतलब कठिन काम हो जाता है। तो देखिए हमने बच्चों का टिफ़िन पैक कर दिया है तो बस बच्चे रेडी हो गए हैं। सात बजे बच्चे निकल जाते हैं और साढ़े आठ बजे हस्बैंड भी जाते हैं तो साढ़े आठ बजे के पहले पहले मुझे सारे खाने जो है डन करना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए राजमा बन चुका है, हमने हरी धनिया डाल दिया है और इस तरह से झटपट राजमा मैं अक्सर ऐसे बनाती हूँ, बहुत यम्मी बनती है, बहुत ज़्यादा ताम झाम नहीं करती हूँ। तो अभी मैं Rajma Chawal और सैलड जो है दे दूँगी खाने के लिए और लंच में पैक कर दूँगी राजमा एंड रोटी। किसको किसको Rajma Chawal पसंद है, किसको किसको राजमा रोटी, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो फाइनली हमारा आज का बच्चों का टिफ़िन, हस्बैंड का टिफ़िन, सुबह सुबह ना सोचना पड़ता है कि आज क्या बनाया टिफ़िन में जो अच्छा भी हो, हेल्दी भी हो और फटाफट से बन जाने वाला हो। तो मैं इसी तरह एक दिन पहले सोच के प्रिपरेशन करती हूँ ताकि सुबह जल्दी हो जाए। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी recipe पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care.